Hey guys, once again welcome back to my YouTube channel. एक बार फिर से आप सबका हमारे इस इन यूट्यूब चैनल पर RK civil services study point पर स्वागत है। तो जैसा कि अभी मैंने आर ओ ए आर ओ का सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न आपको समझाया और आपसे अभी कहा था कि हिंदी का वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड होगा, तो हिंदी के विषय में देखें, ये जो है बहुत इजी सब्जेक्ट है और बहुत आसानी से आपकी सिलेक्शन की राह को जो है ये आसान करता है और ये समझ लीजिए सिलेक्शन के लिए तुरुप का एक इक्का है। अब कुछ लोग ये बोलते हैं कि ये केवल याद करने का है, तो दोस्तों ऐसा नहीं है, आपको केवल रटना नहीं है। यहाँ पे हम आपको बहुत इम्पॉर्टेंट फैक्ट बताएंगे जो हर बार एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। हमारा अपना एक्सपीरियंस है 2014 और 17 का। इवन आरओ का जो साठ छः पॉइंट हैं और 60 प्रश्न आते हैं, तो इवन इसमें से हम लोगों के स्कोर जो है 56 तक आए हैं और, और लोग तो 60 का 60 या 58 तक नंबर भी लाए हैं। तो ये कहीं ना कहीं आपके सिलेक्शन की राह को बहुत आसान कर देता है। तो आइए दोस्तों, आज हम लोग हिंदी के बारे में पढ़ेंगे एक टॉपिक, और डेली आपको एक वीडियो जो है हिंदी का मिलता रहेगा, शाम को डेली एक वीडियो मिलेगा। और मैं यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ कि हमारी तैयारी जो है आपकी पूरी एक शेड्यूल में स्टार्ट हो गई है। Telegram चैनल भी बन गया है, तो आप Telegram channel R K civil services study point type करके ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको पीडीएफ बहुत सारी बुक्स का और मेरी नोट्स का अपलोड है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। डेली वहाँ पे आपको टेस्ट होता है। अब तक कुल जीएस के चार टेस्ट कराए जा चुके हैं और एक साइंस का क्विज कराया गया है, जिसमें से आपको तुरंत जो है ऑनलाइन रैंक भी दिखाई देती है। इससे आप अपनी तैयारी को परख भी सकते हैं। तो आइए दोस्तों, आज हिंदी की बात करते हैं और बहुत जल्द हम जो है फिर से ऑनलाइन क्लासेस जैसे पॉलिटी साइंस लेते थे वीडियो के माध्यम से, वो आकर के लाइव क्लासेस बोर्ड पे आकर के आपको पढ़ाएंगे बहुत जल्द। लॉकडाउन में थोड़ी कंडीशन फेस की अच्छी नहीं है, इस वजह से नहीं आ पा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं एक बार आर ओ आर ओ के जो सिलेबस में है तो उसमें कुल छः टॉपिक हैं। पहला है तत्सम तद्भव, दूसरा है पर्यायवाची शब्द, तीसरा है विलोम, चौथा है वाक्यांश के लिए एक शब्द, पांचवा है विशेषण और विशेष, छठवां है वर्तनी एवं वाक्य शुद्धि। अब देखिए इसमें तो याद करने के लिए है, लेकिन अब इतना भी नहीं कि कोई बुक लेकर के बैठ जाए और रटते रहो, कितना रटेंगे। अब हमारे एक्सपीरियंस से मैंने जो दो तीन बुक हैं, जैसे हरदेव बाहरी हो गया और जो है आदित्य प्रकाशन हो गया, वासुदेव नंदन हो गया, पृथ्वीनाथ पांडे हो गया, तो सारी बुक लेकर के याद करना अपने आप में एक जटिल प्रक्रिया है। तो इसमें क्या किया गया है, जो भी बहुत इम्पॉर्टेंट मोस्ट इम्पॉर्टेंट वर्ड हैं उन्हीं को जो है कलेक्ट करके आपके सामने पेश किया जा रहा है और उम्मीद है इससे जो है आपका एग्ज़ाम आसानी से निकल जाएगा। तो पूरा भरोसा रखिए, आपका इस, आपको इसका पीडीएफ भी जो है हम Telegram पे अपलोड कर देंगे, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा।
अब डेली आपको क्लासेस मिलेंगी। तो आज का पहला टॉपिक हम लोग का है आर ओ हिंदी के लिए। पहला टॉपिक है हमारा ये जो है रहेगा और ये सी सेट के लिए भी काम करेगा। तो तत्सम तद्भव पहला टॉपिक है। तो एकदम छोटी सी परिभाषा समझ लेते हैं जिससे आप आसानी से बिना रटे हुए भी ऑप्शन देख करके सही कर सकते हैं। तत्सम तद्भव, पहले इसका अर्थ समझ लेते हैं दोस्तों। तत्सम, तत्सम, तत्सम मतलब तत् मतलब उसके, सम मतलब समान, उसके समान, उसके समान मतलब संस्कृत के समान। ऐसे शब्द जो संस्कृत के समान हो और बोलचाल के भाषा में इस्तेमाल कर लिए गए हैं तो उन्हें क्या कहते हैं? तत्सम शब्द कहते हैं। लेकिन तद्भव शब्द क्या है? तद्भव, तद मतलब होता है उससे, ठीक है, और भव मतलब उत्पन्न हुआ, उससे उत्पन्न हुआ। ऐसे शब्द जो संस्कृत से उत्पन्न हुए हों लेकिन अब उसका अपभ्रंश रूप बदल गया हो और बोलचाल भाषा में, आसान बोलचाल भाषा में उसको प्रयोग करते हैं, तो ऐसे शब्दों को हम क्या कहते हैं? ऐसे शब्दों को हम कहते हैं तद्भव शब्द कहते हैं। तो आप, आप समझ गए होंगे। यहाँ से एक और देख लेते हैं। तत्सम मतलब हिंदी में चलित संस्कृत शब्दों को तत्सम शब्द कहते हैं। जैसे आम्र हो गया, अग्नि हो गया, कर्ण हो गया, ठीक है। तद्भव शब्द क्या है? संस्कृत शब्द के विकृत रूप को तद्भव कहते हैं। जिसे आग, जैसे आग हो गया, आग, आम और काम, बात। अब मैं एक ट्रिक आपको बताता हूँ, सिंपल सी ट्रिक ये है कि जो बोलचाल में बहुत इजी लगे, जो बोलने में बहुत इजी लगे, सरल लगे, ज़्यादा मेहनत ना करना पड़े, तो उसे क्या कहेंगे? तद्भव शब्द कहेंगे। जैसे आग, आम, पाँव, हाथ ना। और इस अगर जो है बोलने में कठिन लगे और संस्कृत के जैसा शब्द लगे तो उसको क्या कहेंगे? तत्सम कहेंगे। जैसे अग्नि हो गया, आम्र हो गया, कर्म हो गया, वार्ता हो गया, ये सब, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम लोग देखते हैं कुछ बहुत ही इम्पोर्टेंट शब्द। मैं पूरा दावा करता हूँ, ये मेरी अपनी नोट्स है। मैं R O A R O exams के लिए और यूपी टेट और जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं सबके लिए यही नोट्स पढ़ के जाता हूँ। बहुत दो चार पन्ने का ही नोट्स है, लेकिन बहुत ही इफ़ेक्टिव नोट्स है दोस्तों, ये आप जो है ज़रूर देखिएगा। तो अब हम देखेंगे तत्सम तद्भव शब्द। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं, ये जो है कंगन, कंगन है तद्भव, इसका तत्सम क्या होता है? कंकड़, ठीक है। लगुड़ यष्टि, तो ये जो है लाठी को कहते हैं, ठीक है। कुठारी, और इसका तद्भव क्या हो जाएगा? कुल्हाड़ी। और फूल का क्या होता है? फुल्ल होता है, ठीक है। तो ये हो गया। इसके अलावा और देखते हैं, और देखते हैं तत्सम तद्भव तद्भव। तो ये तद्भव पहले पढ़ें फिर तत्सम। अनाड़ी का क्या होता है? अनार्य। अटारी का अट्टालिका, अंगौछा का अंगप्रौछा, अठारह का अष्टादश, अक्षत का अच्छत का अक्षत। देखिए बोलने में कठिन लग रहा है ना, आज आज तो हम लोग आम बोलचाल भाषा में प्रयोग करते हैं, तो ये क्या हुआ? तद्भव हुआ। और तत्सम इसका क्या हो जाएगा? अद्य। आंवला, आंवला का आमलक हो जाएगा। उछाह, उछाह एक तद्भव शब्द है, इसका हो जाएगा उत्साह। उजला का उज्जवल, इसमें दो आधा जा रहता है, ये देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है ओखली, ओखली का उलूखन, कपूत का कुपुत्र, किसन का कृष्ण, कारज का कार्य, काठ का काष्ठ, क्रोधी का क्रुद्ध, खेत का क्षेत्र, गदहा या गधा जिसको कहते हैं उसका क्या होता है? गर्दभ, गर्दभ, ठीक है। फिर गाय, गाय का गो होता है, गिद्ध का गृध्र, मक्खन का मृक्षण। इसी प्रकार गेहूं का गोधूम होता है, गाहक का ग्राहक होता है, घोड़ा का घोटक, चौदह का चतुर्दश, छेद का छिद्र, जुगति का युक्ति, जव का यव होता है, ठीक है। तुरंत का त्वरित होता है, तीर्थ का तीर्थ होता है, दधि का दही का दधि होता है, दर्शन, दर्शन एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम क्या होता है? दर्शन होता है, ठीक है। नेक्स्ट होता है नाक का नासिका, नेह का स्नेह, पाहुना का पाहुण, पाहुण होता है, ठीक है। पुरुषार्थ का पुरुषार्थ, बहिन का भगिनी, बछड़ा का वत्स, बछड़ा का वत्स होता है, वत्स को बच्चा भी कहते हैं, ठीक है। बहू का वधू, बैल का वृषभ। नेक्स्ट देख लेते हैं पन्ना का पर्ण, पन्ना एक तद्भव है, इसका पर्ण होता है। दीठी का दृष्टि, मुदरी का मुद्रिका, ये आरओ में पूछा भी था। और बंदर का जो है वानर हो जाएगा। रात का रात्रि, आधा का अर्ध, दीठ मतलब धृष्ट, ठीक है। और त, जो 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 है तद्भव में छा अगर रहेगा खा और वो तत्सम बनेगा तो छा हो जाएगा, छतरी वाला छा, ठीक है। जैसे खेत का क्षेत्र होगा, ठीक है। अब यहाँ पे नेक्स्ट देख लेते हैं तत्सम तद्भव, है ना। बकरा का वर्कर होता है, बड़िक बनिया, विभीतिक का क्या होता है? बहेड़ा होता है, भाद्र भादव होता है, भौ का भ्रिकुटी होता है, भगत का भक्त होता है, मानुष का मनुष्य, ठीक है। सेठ, श्रेष्ठी, सुहाग सौभाग्य, साखी का साक्षी होता है, संन्यासी, ये जो है इम्पोर्टेंट है, ये जो है संन्यासी वाला इम्पोर्टेंट है, एक बार देख लीजिएगा। और ससुर, ये भी सब इम्पोर्टेंट ही है, एग्जाम में पूछा गया। ससुर, यहाँ पे ये इसकी वर्तनी होगी ससुर। सावा का श्यामक, सपना का स्वप्न, संसारिक का सांसारिक, श्यामला का श्यामल, शब्द शब्द, हल्दी का हरिद्रा, कान का कर्ण, चांद का चंद्र, घर का गृह, गांव का ग्राम, मीठा का मधु, भिक्षुक का भिक्षुक होता है, ये स्पेलिंग है। बाघ का व्याघ्र, ये है व्याघ्र, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, पूरा का पूर्ण होता है, तत्सम तद्भव है पूरा, तत्सम क्या है पूर्ण। दस का दशम, दूध का दुग्ध, चक्का का चक्र, हाथ का हस्त, तीता का तिक्त, छह का खष्ट, कपूर का कर्पूर, ग्वाल का गोपाल, कलेश का क्लेश, क्लेश देखो कठिन लग रहा है ना, क्लेश बोलने में ही कठिन लग रहा है क्लेश। गोबर का गोमय, घी का घृत, जन्म का जन्म, टकसाल टंकशाला, ठीक है। और टांग का टंग, डायन का डाकिनी, तिनका का तृण, तांबा का ताम्र, चोर का चौर, चूमना का चुंबन, चोंच का चंचू, जामुन जम्बुल, ज्ञान का ज्ञान, तेल का होता है तैल, ठीक है। थुत्कार का जो है थुत्कार होता है, ये ता रहता है इसमें, ठीक है दोस्तों। तो ये रहे तत्सम शब्द, तत्सम तद्भव शब्द। अगला हमारा जो टॉपिक रहेगा वो विलोम शब्द का रहेगा। तो हम आशा करते हैं आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे और आज से ही जुड़ जाइए एकदम अच्छे से और मेहनत करिए, निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन होगा। और पॉलिटी का वीडियो भी अपलोड किया जाएगा, उसको भी आप देखते रहिए। प्लेलिस्ट में मैं दे दे रहा हूँ उसको भी, आर ओ आर ओ का, जी एस का सब यहाँ पे आपको कंप्लीट प्रिपरेशन मिलेगी, कहीं भी भटकने की आवश्यकता नहीं। यहाँ वीडियो भी मिलेगा, पीडीएफ भी मिलेगा, टेस्ट भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ही कराया जा रहा है। तो, तो बने रहिए आप लोग, जुड़े रहिए और अपनी तैयारी को अंतिम रूप देते रहिए। Thank you so much.